श्री महालक्ष्मी नमः। Vastu Gyan Ganga YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, धनवान होने से पहले मिलते हैं यह संकेत। अगर आपको भी संकेत मिलते हैं तो ज़रूर करें ये उपाय। माता लक्ष्मी की आपके ऊपर कृपा बनी रहेगी। पैसा आज के समय में हर व्यक्ति की चाह है। हर कोई चाहता है कि वह अमीर हो और उसके पास दुनिया की हर सुख सुविधाएँ हों। और हों भी क्यों ना, बिना पैसे के इंसान क्या कर सकता है। लोग उसे पहचाने और दुनिया में उसका नाम हो, लेकिन सबकी किस्मत वक्त आने पर ही बदलती है। लेकिन आपके जानने की आपकी किस्मत कब जागेगी, इसका जवाब हमारे पास है। अगर आपके मन में भी ये जिज्ञासा है कि मेरे पास पैसा कब आएगा, मेहनत तो मैं कर रहा हूँ लेकिन उतना पैसा मेरे पास नहीं आ पा रहा जितने पैसे की मुझे आवश्यकता है, तो आज हम आपको कुछ ऐसे ही संकेतों के बारे में जानकारी देंगे जिससे आप जान सकते हैं कि आप जल्दी ही धनवान होने वाले हैं। साथ ही कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको घर में रखना बहुत ही ज़रूरी है। अगर ये चीज़ें आप घर में रखते हैं तो बहुत जल्दी आपके पास भरपूर पैसा आएगा। जब आपके अच्छे दिन आने वाले होते हैं या फिर आप अमीर बनने वाले होते हैं तो आपके आस-पास के माहौल में कुछ अच्छे से बदलाव नज़र आने लगते हैं और आपके साथ कुछ अच्छी घटनाएं होने लगती हैं। आइए आज हम आपको उन्हीं संकेतों के बारे में बताते हैं। अगर आपके घर में अचानक से लाइन में चलती हुई काली चींटियां नजर आएं और वे खाने की चीज़ों पर लगी हों तो यह बहुत ही शुभ संकेत होता है। अचानक से आपको दिखे कि बहुत सारी काली चींटियां आई हैं और वह खाने की चीज़ों पर लगी हुई हैं तो यह बेहद ही शुभ है। इससे आप जान सकते हैं कि माता लक्ष्मी की कृपा से आप धनवान होने वाले हैं। नंबर दो, अगर आपके घर में किसी भी स्थान पर छोटे और प्यारे से दिखने वाले पक्षी जैसे चिड़िया या फिर कबूतर घोंसला बना लें तो ये बेहद ही शुभ माना जाता है। अगर आपके घर में कोई भी घोंसला बना लेता है, छोटी-छोटी चिड़िया होती हैं, खासकर कबूतर को छोड़कर के बाकी चिड़िया जो होती है छोटी-छोटी, अगर वो आपके घर में आने लग जाएं, उनकी आवाज़ आती है तो समझ लेना कि आपकी किस्मत बहुत जल्दी बदलने वाली है। अगला है, अगर यह घोंसला पूरब या उत्तर दिशा में बने तो यह और भी शुभ है।
अगर सुबह के वक्त गाय आपके द्वार पर आकर रमाए तो इसे ईश्वर का आशीर्वाद समझना चाहिए और उस गाय को रोटी या फिर पालक खिलाकर विदा करना चाहिए। अक्सर आप देखते हैं कि प्रतिदिन गाय नहीं आती, सालों बीत गए और फिर अचानक से आपके घर पर लगातार गाय माता आने लग जाती है और वह रमाने लग जाती है, क्योंकि गाय माता उसी के दरवाजे पर आती है जहाँ पर शुभ संकेतों, पॉजिटिव एनर्जी जिस घर से निकलती हो, नेगेटिव नकारात्मकता ऊर्जा जिस घर से निकलती है वहाँ पर गौ माता नहीं आती। जिसके दरवाजे से पॉजिटिव एनर्जी यानी अच्छी शक्तियों का वास जिसके घर में होता है वहाँ पर माता लक्ष्मी का वास होता है और वहीं पर गौ माता आती है। अगर आपको भी देखे कि एक हफ्ते से लगातार गौ माता आपके दरवाजे पर आ रही है तो समझ लेना कि आपको भरपूर धन मिलने वाला है। तुरंत गौ माता को रोटी, गुड़ या पालक जरूर खिलाएं। अगर आपके घर में तुलसी का पौधा खूब घना और हरा भरा हो जाए तो ये मानना चाहिए कि अब आपके घर में खुशहाली और साथ ही धन समृद्धि जल्दी आने वाली है। आपके घर में तुलसी का पौधा लगा हुआ है और अक्सर आप देखते हैं कि वो पीला पड़ जाता है तुलसी का पौधा, आप बार बार लगाते हैं, आपके घर में तुलसी का पौधा नहीं लगता, तो दोस्तों समझ लेना कि आपके घर में कोई ना कोई नेगेटिव एनर्जी है, आपके घर में कोई ना कोई ऐसी नकारात्मकता उत्पन्न हो रही है जिसकी वजह से आपके घर का माहौल बिगड़ चुका है। अगर आपके घर में तुलसी खूब हरी भरी है, जो भी पौधा लगाते हैं वो सूखता नहीं, खूब हरा भरा होता है, तो समझ लेना कि आपके घर में साक्षात माता लक्ष्मी का वास हो चुका है। साथ ही अगर किसी रोज आपको सपने में झाड़ू, ध्यान देना है, लोटा जल का भरा हुआ, उल्लू, हाथी, मोर, शंख, केला या फिर छिपकली दिखाई दे तो मान लीजिए अब आपका अमीर बनने का सपना जल्दी ही पूरा होने वाला है। आपके सपने में झाड़ू नजर आती है, झाड़ू को माता लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। घड़ी आप देखते हैं सपने में और सीधी चल रही है, रुकी हुई नहीं। अगर रुकी हुई घड़ी आपको दिख जाती है तो समझ लेना आपका वक्त रुक चुका है, किस्मत आपका साथ नहीं दे रही। अगर चालू घड़ी आपको नज़र आती है या स्वास्थ्य चिन्ह आपको दिखाई देता है और साथ ही हाथी दिखाई देता है, कमल पुष्प माता को चढ़ाते हुए दिखाई देते हैं, उल्लू, मोर, छिपकली दिखाई देती है या आप सपने में शंख बजा रहे हैं, दोस्तों यह संकेत बहुत ही शुभ माने जाते हैं। अगर ऐसे कोई भी संकेत आपको नज़र आता है तो आप समझ लेना आपकी किस्मत बहुत जल्दी बदलने वाली है। दोस्तों अगर ऐसे संकेत आपको नज़र आते हैं तो जल्दी ही आपकी किस्मत बदलने वाली है, भरपूर धन आपको प्राप्त होने वाला है।
सुबह के वक्त घर से ऑफिस जाते समय आपको रोजाना पाँच दिन तक कोई झाड़ू लगाता हुआ दिखे, ये बहुत ही संकेत, शुभ संकेत होता है। आप जब ऑफिस से निकल रहे हैं तो कहीं कोई महिला दीपक जला रही है, पुरुष या महिला दीपक जला रहा है, भगवान को दीपक दिखा रहे हैं, वो आपको नजर आता है। कोई जमादार झाड़ू लगा रहा है और आप जब निकलते हैं तो वो आपको नज़र आता है, तो ये बहुत ही शुभ संकेत माने जाते हैं। पाँच दिन तक लगातार झाड़ू लगाता हुआ दिखे तो समझ लीजिए अब आपके सभी कष्ट दूर होने वाले हैं, माँ लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर होने वाली है। सुबह के वक्त घर से बाहर आपको पैसे पड़े हुए मिले तो यह भी धन के आगमन का संकेत होता है। जल्दी ही आप धनवान होने वाले हैं, जल्दी ही आपके पास पैसा आने वाला है। ये संकेत अगर आपको नज़र आते हैं तो बहुत ही शुभ है। साथ ही अगर माता लक्ष्मी के दर्शन होते हैं, ये तो बहुत ही कम लोगों को होते हैं, अगर आपको भी माता लक्ष्मी के दर्शन होते हैं तो समझ लेना कि अब आपकी किस्मत बदलने वाली है, आप धनवान होने वाले हैं, आपके पास आने वाला है भरपूर पैसा, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी और जीवन में जो भी कष्ट परेशानी दुखें वह दूर होंगे। अब मैं आपको कुछ उपाय बताता हूँ। देखो, नियमित रूप से गौ माता की पूजा करना प्रारंभ कर दें। आपके आसपास गौशाला है या फिर आप ऑफिस जाते रास्ते में गौशाला पड़ती है तो गौ माता को हरा चारा खिलाना प्रारंभ कर दें या गुड़ खिलाना प्रारंभ कर दें। फल भी खिला सकते हैं। दूसरा, दीपदान भगवान शिव के सामने और पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाना प्रारंभ कर दीजिए, ये बेहद ही शुभ माने जाते हैं। साथ ही घर के मंदिर में भी दीपक जलाना प्रारंभ कर दीजिए। घर के मंदिर में आप दीपक जलाएंगे, घर के दरवाजे पर और तुलसी माता के सामने भी आपको दीपक जलाना है, ये बेहद ही शुभ माना जाता है। घर के जो चाबियाँ होती हैं उन पर टीका लगाएं और घर के अंदर स्वास्थ्य चिन्ह बनाएं, तिजोरी पर, मंदिर में और घर में श्री यंत्र, व्यापार वृद्धि यंत्र, पीली कौड़ी हमेशा रखें। फिर देखना आपकी किस्मत बहुत जल्दी बदलेगी। जय माता दी।